Hello everyone, welcome back to the channel. आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ फाइव English Words. वर्ड्स कम हैं लेकिन सभी वर्ड्स बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल और इम्पोर्टेंट हैं। फर्स्ट वर्ड है फॉगो। फॉगो एक वर्ब है और इसका मतलब होता है अभीष्ट काम को जानबूझकर ना करना। अभीष्ट काम मतलब वो काम जो आपको करना है, यानी कि डिज़ायरेबल है, आप जिसको करना चाहते हैं उस काम को जानबूझकर ना करना या स्वेच्छा से परित्याग करना, मतलब अपनी मर्जी से उसका त्याग कर देना। No one was prepared to forgo their lunch hour to attend the meeting. बैठक में यानी कि मीटिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए, भाग लेने के लिए कोई भी अपने दोपहर के भोजन के समय को त्यागने के लिए तैयार नहीं था। तो फॉगो का मतलब होता है किसी काम को जानबूझकर ना करना। नेक्स्ट है मेनस्टे। मेनस्टे नाउन है और इसका मतलब होता है किसी वस्तु, कार्य या गतिविधि आदि के अस्तित्व या सफलता का मुख्य आधार। मतलब किसी काम या किसी एक्टिविटी, मतलब किसी काम या किसी एक्टिविटी की सक्सेस जिसके ऊपर डिपेंड करती है, जो मेन पॉइंट होता है या जो मेन चीज़ होती है जिस पर, जिसकी वजह से उस एक्टिविटी को या इस काम को सफलता मिली होती है, सक्सेस मिली होती है, उसको बोलते हैं mainstay. Agriculture is the mainstay of our country's economy. Agriculture is the mainstay of our country's economy मतलब कृषि देश की अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार है। जो हमारे देश की अर्थव्यवस्था है, इकोनॉमी है, उसकी जो सक्सेस है वो एग्रीकल्चर की वजह से। तो मेनस्टे मतलब मुख्य आधार। नेक्स्ट वर्ड है फैदम। फैदम वर्ब है और इसका मतलब होता है किसी बात को अच्छी तरह से समझना या किसी बात के मीनिंग को अच्छी तरह से समझना। यूजुअली हम इस वर्ड का यूज़ नेगेटिव सेंटेंसेस में करते हैं। नेगेटिव सेंटेंसेस जहाँ पर नॉट आया होता है या जहाँ पर सेंटेंस नेगेटिव वे में बोला जा रहा होता है। इसको हम एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं। I am not able to fathom what you are talking about. मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि आप किस बारे में बात कर रहे हैं। नेगेटिव सेंटेंस है, यहाँ पर नॉट आया है तो इसलिए हमने यहाँ पर फैदम का यूज़ किया है। फैदम वर्ड को नेगेटिव वे में यूज़ करती हैं। नेक्स्ट है विगर। विगर नाउन है और इसका मतलब होता है शक्ति, ऊर्जा, बल, उत्साह, जोश या ताकत, मतलब स्ट्रेंथ या energy. After a brief break she return to the job with renewed vigour. थोड़े समय के ब्रेक के बाद वह नए जोश के साथ काम पर लौट आई। नए जोश के या नए उत्साह के साथ काम पर लौट आई। रिन्यूड का मतलब होता है नया। रिन्यूड एक एडजेक्टिव है। नेक्स्ट वर्ड है रैविज। रैविज वर्ब है और इसका मतलब होता है किसी चीज़ को बुरी तरह नुकसान पहुंचाना या नष्ट कर देना, मतलब कि तहस नहस कर देना या किसी चीज़ को पूरी तरह से बर्बाद कर देना, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं किसी चीज़ को क्षति पहुंचाना, मतलब डिस्ट्रॉय करना।
The village has been ravaged by floods. गांव बाढ़ से तबाह हो गया है या बाढ़ ने गांव को तबाह कर दिया है। ये सेंटेंस पैसिव वॉइस में है तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं कि बाढ़ ने गांव को तबाह कर दिया है। तो रेविज मतलब तहस नहस कर देना।